Sona dey अपने डांस वीडियो और Mukul के साथ कपल वीडियो के लिए जानी जाती हैं। लेकिन कुछ दिन पहले सोना अपने viral video को लेकर भी चर्चा में रही थी। Sona dey को उनके कपल गोल वीडियो, उनकी क्यूटनेस और डांस के लिए बहुत पसंद किया जाता है। सोना के साथ Mukul भी एक बेहतरीन डांसर हैं, इसीलिए दोनों ही इंटरनेट पर काफी फेमस हैं। हालांकि कुछ दिन पहले जब सोना के viral video की खबरें आई हैं तो उन्हें नेगेटिविटी का भी सामना करना पड़ा था। Sona dey का जन्म 20 अक्टूबर 1999 को बिलासपुर, छत्तीसगढ़ में एक बंगाली फैमिली में हुआ। सोना ने अपनी स्कूली पढ़ाई बिलासपुर से ही पूरी की। स्कूल टाइम से सोना को डांस करने का बहुत शौक था, इसलिए आगे चलकर यह एक डांसर बनी। बात करें Sona dey की फैमिली की तो उनकी फैमिली में उनके पेरेंट्स के अलावा हैं और उनका एक छोटा भाई है। सोना की माँ पापा बचपन से ही सोना के लिए बहुत सपोर्टिव रहे। उन्होंने सोना को अपनी मर्जी से जीने की आज़ादी दे रखी थी। सोना बचपन से अच्छी डांसर थी, तो उन्होंने डांसिंग में करियर बनाने के लिए उन्होंने कम उम्र से ही ऑडिशन देना स्टार्ट कर दिया था। उन्होंने साउथ में कई ऑडिशन दिए और वही वह पहली बार Mukul से मिली थी, जो साथ में साल 2018 से वीडियो बनाना स्टार्ट किया और दोनों ही टिकटॉक पर काफ़ी वायरल रहे। दोस्तों बात करें Mukul gain की तो उनकी उम्र 24 साल है। उनका जन्म छत्तीसगढ़ के रायपुर की एक डाउन मवाना में हुआ। बचपन में Mukul डांसर नितेश और जितेश दो भाई हैं, उनका डांस देखते और उन्हें फॉलो करते थे। 10 साल की उम्र में Mukul ने तय कर लिया था कि उन्हें एक बड़ा डांसर बनना है, इसीलिए फिर Mukul ने डांस की ट्रेनिंग लेना स्टार्ट कर दिया। Mukul ने यह भी सोच बनाई थी कि अगर मैं बड़ा डांसर ना भी बन पाया तो भी लाइफ टाइम डांस ही करूंगा। कुछ टाइम बाद Mukul ने डांस रियलिटी शोज के ऑडिशन देना शुरू कर दिया। पहले वह छत्तीसगढ़ में ही ऑडिशन देते रहे, जहां उन्हें कहीं सिलेक्ट नहीं किया गया। फिर वह साउथ में भी ऑडिशन देने लगे और वहां उनका सिलेक्शन हो गया। हालांकि उस शो में वह ज़्यादा आगे न जा सके। इसके बाद उनका साउथ के कई शो में सिलेक्शन हुआ और Mukul का डांस इतना अच्छा था कि उनका नाम फाइनल लिस्ट में रहा। इसके बाद Mukul ने जेड टीवी की dancing reality show dance India dance में हिस्सा लिया और उसके बाद इंडिया बेस्ट डांसर में नजर आए, जहां उनके साथ Sona dey भी इन लोगों को मिली। अब बात करते हैं सोना की lovestory की तो साल 2001 का ऑडिशन देने के लिए Sona dey Visakhapatnam गई हुई थी, जहां उनकी Mukul gain से मुलाकात हुई थी। वहां Mukul पॉपुलर डांसर थे, जहां Mukul ने डांस किया तो सोना को Mukul बहुत अच्छे लगे। जब Mukul जा रहे थे तो सोना भागकर उन्हें देखने गई। फिर अगली बार जब सोना Mukul से मिली तो उन्होंने डांस में हेल्प के लिए Mukul gain से उनका कॉन्टैक्ट नंबर मांगा। बाद में यह दोनों बात करने लगे और मिलने भी लगे। कुल मिलाकर दोनों की अच्छी दोस्ती हो गई। एक दूसरे के साथ काफी ज्यादा टाइम बिताने लगे, इसलिए जल्दी ही दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया। साल 2020 में Mukul dance reality show India's best dancer का हिस्सा बने। Mukul का डांस फेमस हो गया, पर जब सोना इस शो में पहुंची।
जब सोना भी शो में पहुँची तब से ऑडियंस और जजों का और भी ज़्यादा प्यार मिला। Mukul Sona की जोड़ी टीवी पर काफ़ी पॉपुलर हुई और नेशनल टीवी पर ही Mukul ने Sona को प्रपोज कर दिया। उनका प्रपोज का वीडियो बहुत वायरल हुआ। वह कहती हैं कि वह हमेशा के लिए एक दूसरे के हो चुके हैं और कुछ साल बाद वह शादी भी कर लेंगे। दोस्तों, अब बात करते हैं Sona dey के viral video की। तो सितंबर 2022 में एक वीडियो वायरल हुआ जो Sona का बताया जा रहा था। कुछ यूट्यूबर्स और मीम्स पेज उस वीडियो को Sona dey का बताकर शेयर कर रहे थे। ज़्यादा शेयर हुआ तो Sona को कुछ लोग उल्टा सीधा बोलने लगे। पहले तो Sona ने यह सब इग्नोर किया, पर जब यह सब हद से ज़्यादा बढ़ा तो उन्होंने सोचा चुप रहकर कोई फ़ायदा नहीं। फिर Sona ने अपने यूट्यूब चैनल पर एक ब्लॉग वीडियो के जरिए यह साबित किया कि उस वीडियो में वह नहीं है। उन्होंने दिखाया कि यही सेम वीडियो एक साल पहले हेलेना डायमरी नाम की एक नेपाली लड़की का भी बताया गया था। इसके अलावा Sona ने अपने टैटूज भी दिखाए और बोला viral video वाली लड़की के तो कोई टैटू नहीं है। इसके अलावा उन्होंने viral video में एक गैस सिलेंडर भी दिखाया जिस पर बांग्लादेशी निशान था। तो इससे यह साबित हो गया कि viral video में Sona dey नहीं है। यह वीडियो उनका बताकर कुछ लोगों ने बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उनकी कोशिश नाकाम रही क्योंकि Sona का उस viral video पर लोग वीडियो बनाने से पहले ही Sona की सपोर्ट में बड़ी संख्या में उनके समर्थक और अन्य यूजर्स आ चुके थे। Sona dey को इतने अच्छे फैन उनकी क्यूटनेस, हॉट डांस से मिले हैं, साथ ही उनके अच्छे नेचर से भी चले।